के मैं आपके हिंदी टीचर आज आपको पाड चोधा जो बीद गई सो बाद गई पाड के बारे में मैं उसका शारांश बताऊंगी इसको मैंने क्लास में explain कर दिया था जो बच्चे क्लास में नहीं थे वो बच्चे ध्यान से सुन लिजिये और अब त्यान से सुनने पर क्या होता है कि आधे कोश्चन के अंसर से हमें वैसे ही आ जाते हैं तो इस पार्ट का शारां ध्यान से सुनिए यह पार्ट जो है जो बीद गई सो भी बात गई पार्ट हरिवन्स राय बच्चन जी द्वारा लिखित है इसमें श्री बच्चन जी ने बताया है कि हमको उसके पीछे कुछ दिन के लिए शोप मनाते हैं लेकिन यह एक विवेक वान मनुष्य की पहचान बिल्कुल भी नहीं है यह हमारी नकरात्मक सोच को बहुत बढ़ावा देती है ऐसा हमें नहीं करना चाहिए इस पार्ट में हमें एक आश्मान मतलब सौरी आस्मान के बता रहे हैं बता रहे हैं बच्चन जी की हमें निराशा नहीं करनी चाहिए और हमें हमें सा प्रगति करना चाहिए आगी की तरफ बढ़ना चाहिए हमें फूलों को देखिए हमारी जो हताशा निराशा है उसे हम दूर कर सकते हैं इस पार्ट में बच्चन जी ने यही बत कितने इसके तारे तूटे कितने इसके प्यारे चुटे इस पार्ट में यह सितारता प्यार चुर्द है प्रूंटें को justo कि डेखने साक्ता लूधां चुर्द जाता है हम से दूर हो जाता है तो हम क्या करते हैं उसको कुछ दिन के लिए शोप में डूब जाते हैं ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए बिवेकवान मनुष्य कभी भी ऐसा नहीं करता है कि अपने जो भी प्यारा है उसके शोप मनाए बलकि हमें उसको आश्मान को दे लोटे तारो पर कब अंबर yeah जो बीत गई, फटा बात गई तो अंबर यही मैं है कि अम्बर इाखास का आपा है के बनुपसे एक नहीं गहीं नहीं जाता है अधा सूह कुछ मनाता हुआ बैठा का प employer और में यह नई उम्मीदि अटा tots चाहें área का नहीं पारा कुछ सीौ और में बढ़ाब पर्णृ के रूप में आप क्या है फूलों को बताया जा रहा है जीवन एक कुश्म टीज हो लिए वाली चीज होती है जिससे हं दूर हो जाते हैं एक फूल होता है जो बहुत प्यारा होता है उसह बंध रिल अतुम सुख समु आ ciudad कोई तो कि बदऑता है तो की तिमिदी इसा और फूल को सूख तो खिलना भी कर दूं तो ऐसा कुछ नहीं होता हमारा बगीचा जो होता है वो क्या करता है और आगे बढ़ता है और कल दूसरे दिन वह नए अच्छे अच्छे फूल हमें फिर से बगीचे में देखने को मिलते हैं जो मुर्जाई फिर वह कहां खिले यहां पर कभी एक कह रहे हैं कि जो फ जो फूल सूख गयें नश्ट हो गये हैं उन पर बगीचा कभी शोर मचाता है या फिर पर कभी उसका विरोध करता है तो यहां पर यहीं बताय जा रहा है कि फूल फूल के सूख जाने पर बगीचा उसका कभी भी विरोध नहीं करता और हमें आगे बढ़ने की प्रेर्ण देता है कि हमारा एक साथी सूख गया लेकिन हम उसका शोक नहीं बनाएंगे और क्या करेंगी एक विवेक वान मनुष्य की तरह आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे